UP Police Bharti परीक्षा संपन्न हो चुकी है। इस दौरान गड़बड़ी करने वाले 244 लोग गिरफ्तार किए गए। कहीं कोई दूसरे की जगह बैठकर एग्जाम दे रहा था तो कहीं कोई सॉल्वर गैंग पकड़ा गया। सोशल मीडिया पर पेपर लीक की खबरें भी तैरती रहीं। इसे लेकर खुद सपा मुखिया अखिलेश यादव ने सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि पुलिस भर्ती परीक्षा 2024 के सभी सत्रों का पेपर लीक होने की न्यूज सोशल मीडिया पर स्क्रीनशॉट के साथ फैल रही है, जिससे लाखों बेरोजगार युवाओं में आक्रोश का माहौल है। आपको बता दें कि UP Police Constable की 60,244 रिक्तियों के लिए दो दिवसीय भर्ती परीक्षा 17 फरवरी से शुरू हुई। इस भर्ती परीक्षा में 48 लाख से ज्यादा उम्मीदवार बैठे। परीक्षार्थियों की इतनी बड़ी संख्या के मद्देनजर प्रदेश के सभी 75 जिलों में दो परीक्षा केंद्र बनाए गए। हालांकि कड़ी सुरक्षा और सख्त पहरे के बीच आयोजित हुई इस परीक्षा के पेपर लीक होने की खबर सामने आ रही है। सोशल मीडिया इस पर पेपर के कुछ स्क्रीनशॉट्स और फोटोज के साथ दावा किया जा रहा है कि 17 फरवरी को दूसरी शिफ्ट में आयोजित हुई UP Police सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हो गया। सोशल मीडिया यूजर्स एक्स पर दावा कर रहे हैं कि सेकंड शिफ्ट का पेपर आंसर की के साथ वायरल हो रहा है। इन दावों के बीच UP Police भर्ती बोर्ड ने ट्वीट कर जरूरी जानकारी दी है। UP Police भर्ती बोर्ड ने अपने official social media account X पर ट्वीट कर पेपर लीक के दावों को गलत बताया है। बोर्ड का कहना है कि सोशल मीडिया पर पेपर लीक को लेकर भ्रम फैलाया जा रहा है। बोर्ड और पुलिस इन प्रकरणों की निगरानी के साथ इनके सोर्स की गहन जांच कर रहा है। पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में कथित तौर पर अनुचित साधन अपनाने या अपनाने की योजना बनाने के आरोप में पिछले तीन दिनों में पूरे उत्तर प्रदेश में पुलिस ने दो लोगों को या तो गिरफ्तार किया या हिरासत में लिया। राज्य पुलिस मुख्यालय द्वारा जारी एक बयान के अनुसार ये गिरफ्तारियां या हिरासत 15 फरवरी से 18 फरवरी शाम 6 बजे तक की गई। ये गिरफ्तारियां और हिरासतें स्थानीय खुफिया जानकारी की मदद से जिला पुलिस और स्पेशल टास्क फोर्स की इकाइयों द्वारा की गई। रविवार को डीजीपी प्रशांत कुमार ने कहा, गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर उनसे पूछताछ की जा रही है। परीक्षा में अनुचित साधन अपनाने में शामिल लोगों और गिरोह को पकड़ा जाएगा और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि अधिकांश गिरफ्तारियां इससे पहले की गईं, जब आरोपी अनुचित तरीके अपनाकर परीक्षा को भंग करने की अपनी नापाक योजनाओं को अंजाम दे पाते हैं।